Welcome back नाजरीन, आप देख रहे हैं जी गुड मॉर्निंग SafeCity. जैसे ब्रेक पे जाने से पहले ज़ुबैर मैंने जिक्र किया था कि एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग और इम्पॉर्टेंट टॉपिक आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसमें नॉर्मली जिस पर बात नहीं होती क्योंकि हम उसको ज़्यादा बॉदर ही नहीं करते, हम समझते ही नहीं है कि ये ये भी कोई वॉलेशन है या ये भी हम किसी के राइट को या जिसे कहते हैं ना हकूक हक को सलब कर रहे हैं।
सलब कर रहे हैं, सलब कर रहे हैं।
तो जी हम बात करने जा रहे हैं encroachment के बारे में, तजावुज़ात क्या हैं, किन किन कौन कौन सी ऐसी गलतियां हैं हमारी जो इस इस ज़ुमरे में आती हैं। तो बिना किसी ताख़ीर के जी हम इस पे बात करेंगे फौरी तौर पे। और हमें प्रोग्राम में जी मदऊ किया है DSP Safe City Agha Nasir साहब को। सर को प्रोग्राम में welcome कहते हैं और उनसे जानते हैं जी encroachment के बारे में कि कहाँ कहाँ ये सारे इश्यूज़ हो रहे हैं। जी सर अस्सलाम वालेकुम and welcome to the show.
अस्सलाम वालेकुम sir. Sir thank you very much sir, आप हमें अक्सर टाइम देते हैं, आपके बड़े मशकूर व ममनून हैं सर।
वालेकुम अस्सलाम।
सर सबसे पहला तो हमारा सवाल आपसे ये कि जो तजावुज़ात हैं ये सर होती क्या हैं? कुछ लोगों को तो पता ही नहीं है कि तजावुज़ात होती क्या हैं। सबसे पहले तो सर ये बता दें।
ज़ुबैर, आपके सवाल से पहले मैं बात करूंगा, जैसे ताहिरा ने कहा हकूक़ इबाद का, जैसे बात हुई पॉल्यूशन की, तो अगर हम थोड़ी सी तवज्जो दें तो इस खूबसूरत शहर को जो आलूदा किया है वो सिर्फ स्मोक ने नहीं किया, उसको हमारे कूड़ा फेंकने ने कर दिया, उसको हमारी सड़कों पर रुकावटों ने कर दिया, उसको हमारे बेजा शोर ने कर दिया।
बिल्कुल
ट्रू,
सही कह रहे हैं,
जैसे ताहिरा ने बात की कि स्पीकर इस्तेमाल करें तो आप उसकी टाइमिंग देख लें ताकि दूसरों को तकलीफ़ ना हो। ये सारी चीज़ें पॉल्यूशन है और तजावुज़ भी पॉल्यूशन है। ये मेरा महबूब शहर लाहौर, इसकी गलियां, इसकी सड़कें, ये वो हैं जो कि हरम में जाके भी याद आती हैं इंसान को।
हम्म,
तो इन सड़कों पर अगर हम गंद फेंकेंगे, अगर इन सड़कों पर चलने वालों के लिए रुकावट पैदा करेंगे, तो यकीनन हम हकूक़ुल इबाद से परहेज़ कर रहे हैं।
परहेज़ कर रहे हैं,
सही कह रहे हैं सर,
अल्लाह के नबी ने रास्ते पर पड़ी रुकावट को दूर करने को भी नेकी फरमाया। अब अगर आप देख लें तो हमारी पुराना जो शहर है उसमें और अब तो उसके बाद जो हमारी कदीम नई आबादियाँ थीं उसमें तजावुज़ात का ये हाल है कि कोई शख्स हॉस्पिटल नहीं पहुंच सकता, कोई शख्स आसानी से स्कूल नहीं पहुंच सकता, कोई शख्स तकलीफ़ में हो तो सड़क क्रॉस नहीं कर सकता।
ऐसे ही है सर,
तो ये इतना बड़ा मसला है लाहौर की पुलिस और ट्रैफिक पुलिस और शहरियों के लिए कि ये कोई एक महकमा या एक शख्स नहीं दूर कर सकता जब तक कि इसमें मुश्तरका काविशें शामिल शामिल ना हों।
काविश शामिल ना हो।
अब मैं तवज्जो दिलाना चाहूँगा आपकी उन बाज़ारों की तरफ जिसमें आप गाड़ी तो क्या मोटरसाइकिल पर भी शॉपिंग के लिए नहीं जा सकते। आप देखेंगे दुकानों के बाहर फुटपाथ हैं, आपको नज़र नहीं आएंगे। एक दुकानदार है, उसने फुटपाथ पर पहले तो अपना सामान रखा हुआ है, फुटपाथ के बाहर जो है उसने एक ठेला लगवाया हुआ है और ठेले के बाहर उसके ग्राहक की मोटरसाइकिल या गाड़ी खड़ी है, तो फिर पैदल चलने वाला कहाँ जाएगा?
ऐसे ही है सर, जितना मैं ख्याल है उसके दुकान का एरिया है ना, उतना एरिया उसने आगे भी ऑक्यूपाई किया हुआ है मेन रोड का।
आगे ऑक्यूपाई किया हुआ है।
बिल्कुल
अब मुआशी हालात हमारे बग़ैर तजावुज़ के भी दुरुस्त हो सकते हैं, लेकिन हमने ये समझ लिया कि सड़क पर आवाम का रास्ता रोक कर जो ठेला लगेगा, जो रेहड़ी लगेगी, जो फ्रूट वाला बैठा हुआ बेचेगा, वही रिज़्क हासिल कर रहा है। रिज़्क मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने लिखा हुआ है, लेकिन याद रखें कि दूसरों की ज़िंदगियों में दुश्वारियाँ पैदा करके आपका रिज़्क कभी नहीं बढ़ सकता।
ट्रू,
तो मैं आपके प्रोग्राम के तवस्सुत से अपने ताजरों, अपने रेहड़ी बानों, इनसे गुजारिश करूँगा कि अपना रिज़्क ज़रूर ढूंढें, लेकिन दूसरों के रास्ते मत रोकें।
बिल्कुल ऐसी है। हम्म
मत रोकें।
हो सकता है कोई खून देने जा रहा है, हो सकता है कोई अपने प्यारे को लेकर हॉस्पिटल जा रहा है। अब तो ये नौबत आ चुकी है कि एम्बुलेंस भी बर वक्त हॉस्पिटल नहीं पहुंच सकती। हमारा रोज़ रोज़मर्रा इंटरेक्शन होता है यहाँ SafeCity में रेस्क्यू वन वन टू टू से। वन वन टू टू की सर्विस आप दुनिया की किसी भी बेहतर सर्विस से कंपेयर कर सकते हैं। उसका रिस्पांस टाइम जब कभी भी मुतासर होता है, तो मैंने ज़ाती तौर पे इंक्वायरीज़ की हैं, उसमें SafeCities के ड्राइवर की बजाय मुझे एक आम तजावज़ खड़ा करने वाले की गलती से मिली है।
गलती होगी मेनली। हम्म
एक चीज़ जो हम वैल्यू नहीं करते, हम गाड़ी पर जा रहे हैं, हमने कोई चीज़ ख़रीदनी है, हम रास्ते में गाड़ी खड़ी करेंगे और दुकान में चले जाएंगे कि हमने भी पाँच मिनट में तो आना है।
हम्म
ज़िंदगी और मौत का खेल तो चंद लहज़ों की बात होती है। अगर कोई मरीज़ बर वक्त हॉस्पिटल ना पहुंच सके तो चंद लम्हों में जान चली जाती है।
खुदा न खास्ता उसकी डेथ हो सकती है। बिल्कुल।
तो हमें ये तवज्जो देनी होगी कि हम कहाँ गाड़ियाँ खड़ी करें कि वो लोगों की ज़िंदगी को दुश्वार ना करें।
हम्म
ट्रू,
इसके अलावा अगर आप तवज्जो फरमाएँ तो हमारे बहुत से पैदल चलने वाले अशख़ास क्या करते हैं कि वो रोड क्रॉस करने के लिए जो बनाए गए ब्रिजेज़ हैं या जो वो रास्ते हैं उनको छोड़कर शॉर्टकट यूज़ करते हैं।
ज़ेबरा क्रॉसिंग है, बिल्कुल। हम्म
और वो शॉर्टकट यूज़ करते हुए हम रोज़ाना अपने कैमरों की मदद से देखते हैं कि सैकड़ों लोग अपनी जानें गंवाते हैं, ज़ख्मी होते हैं और एक्सीडेंट की रेशो होती है। अब इसके साथ साथ ही देहाती इलाकों में जब आप देखते हैं तो रोड पर लोग ट्रालियाँ खड़ी कर देते हैं, बसों पर और ट्रालीज पर ओवरलोडिंग की जाती है। गन्ने के जो कैरियर हैं वो इस तरह जा रहे होते हैं कि दाएं बाएं से गुजरना मुश्किल हो जाता है।
हम्म।
ये चीज़ें किसी और की ज़िंदगी दुश्वार नहीं कर रही, हमारी ज़िंदगी दुश्वार कर रही हैं।
ऐसे क्या?
ऐसे ही है।
आज अगर मैं एक जगह पर encroachment करके अपनी दुकान के आगे कोई आ, कोई चबूतरा, कोई थड़ा बनाकर अपनी चार फुट जगह तो बढ़ा लूँगा, लेकिन एक आम आदमी की ज़िंदगी की चार फुट वो सलब कर लूँगा।
अच्छा अच्छा सर, इसी से मेरा एक सवाल है कि सर कौन कौन सी चीज़ें जो हैं वो तजावुज़ात के फेल में आती हैं?
ऐसे ही है।
टाइप्स क्या हैं सर encroachment?
जी मैं उस तरफ आता हूँ। देखिए, रॉन्ग पार्किंग भी तजावज़ है और घरों या दुकानों के रास्तों में थड़े और चबूतरे बनाना भी तजावज़ है।
तजावुज़ है।
और इसमें ऐसी कंसिस्टेंसी आ गई है कि पिछले दिनों में गवर्नमेंट ने कंपेन शुरू की, हर दफ़ा गवर्नमेंट अपनी कोशिश करती है, तजावज़ात ख़त्म करती है, चार दिन बाद वो फिर बन जाते हैं।
ऐसे ही है।
अब भी यही हुआ है कि पिछले माह डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट ने बहुत अच्छा एक्शन किया और बाज़ारों और दुकानों और सड़कों के किनारों पर जो तजावज़ात बने हुए थे उनको गिराया, लेकिन इधर से गिराया है और एक हफ़्ते बाद वो फिर दोबारा वहाँ बन गए हैं। याद रखें कि जब आम शहरी गवर्नमेंट के मुस्बत इकदामात में अपना हिस्सा नहीं डालेगा, उस वक्त तक ये कभी भी आसानियाँ पैदा नहीं हो सकती।
नहीं है जी।
सर, जिस तरह आपने बताया कि वो ख़त्म करते हैं, तो क्या लोग जब ये बार बार ये जुर्म ही कहेंगे बेसिकली इसको जब करते हैं, तो इस पर क्या कोई जुर्माने भी किए जाते हैं?
देखें, जब वो ख़त्म करते हैं तो जुर्माने भी करते हैं। उनका एक तरीक़ाकार है, वो पहले नोटिस देते हैं कि ख़ुद ख़त्म कर लें, जब वो नहीं ख़त्म करते तो वो फिर आके ख़ुद गिराते हैं और जुर्माने भी करते हैं। लेकिन इस मुसलसल अमल के तौर पर अगर सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट यही करने लग जाएगी तो उनके और भी तो काम हैं, और सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट के जितने काम हैं वो शहरियों की सहूलतों से मुंसलिक हैं।
बिल्कुल ऐसे ही है, सही कह रहे हैं।
पानी की फराहमी, कूड़े का साफ़ करना और कितने इदारे काम कर रहे हैं। लेकिन अगर आप तमाम तरक्की याफ्ता या मुहज़्ज़ब मुआशरे में देखें तो अगर शहरी अपना फ़र्ज़ अदा नहीं करता तो हुकूमत अपना फ़र्ज़ अदा नहीं कर सकती,
तो कौमें नहीं बन सकती बेसिकली।
कौम में नहीं बन सकती।
कौमें नहीं बन सकती।
सर, ये जो मेन रोड है इसके ऊपर एक साइड पे एक येलो लाइन भी अक्सर हम देखते हैं, तो ये ज़रूर बताइएगा कि किस जगह पे आप गाड़ी को रोक सकते हैं। अगर आपको कोई इमरजेंसी है, कोई फ़ोन कॉल आ गई है, तो चलती सड़क पे आप क्या साइड पे गाड़ी पार्क करके वो काम कर सकते हैं? ये भी या ये भी encroachment ही के ज़ुमरे में आएगा?
देखिए, बहुत ये मुशाहिदे में बात आई है कि एक गाड़ी खड़ी है और पीछे से आगे कुछ से टकरा गया है।
हम्म।
बहुत दफ़ा ऐसा धुंध के अय्याम में होता है, ट्रॉलीज़ खड़ी होती हैं, गाड़ी खड़ी होती हैं और वो लग जाती है। उसकी वजह वही रॉन्ग पार्किंग होती है। वो जैसे आपने येलो लाइन की, येलो लाइन के अंदर कोई चीज़ खड़ी हो तो ड्राइवर को ये जान लेना चाहिए कि वो तो पार्क है, और अगर येलो लाइन को क्रॉस करके ये चीज़ खड़ी है तो फिर इसका मतलब वो रॉन्ग पार्किंग है।
सही, वो फिर वो इलीगल होगा।
अगर रोड साइड पर है तो वो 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 यूज़ वो जो जिसने पार्क की है वो ज़िम्मेदार है इस चीज़ का, जो कोई हादसा वहाँ पर पेश आता है वो उसमें बराबर का शरीक है।
ठीक है।
अच्छा सर, अक्सर ये देखा गया है कि शादी ब्याह के फंक्शन जो लोग गली मोहल्लों में करते हैं, कनाते लगा लेते हैं, टेंट लगा लेते हैं, सड़क रोक लेते हैं, गलियां रोक लेते हैं, लोगों के लिए वो चीज़ दुश्वारी का बायस बनती है। तो सर ये चीज़ भी क्या तजावुज़ात के ज़ुमरे में आती है?
ये बिल्कुल ये तजावुज़ात के ज़ुमरे में आती है। कोई भी ऐसी ऐसा फ़ेल जो कि रास्ता बंद करता हो वो जुर्म है। हमारे यहाँ बदकिस्मती ये है कि हमारे यहाँ मुआशी हालात की वजह से वो लोग जो हॉल्स में जाना या मार्कीज़ में जाना अफोर्ड नहीं करते, वो अक्सर गलियाँ रोकते हैं। अब गलियाँ रोकना अगर मजबूरी है तो कम अज़ कम वो गली रोकी जाए जिसका मुतबादल रास्ता मौजूद हो। मगर ये बात देखने में आई है कि लोग वो सड़कें, वो गलियाँ भी रोक लेते हैं जिनका कोई मुतबादल रास्ता ही नहीं होता।
ऐसे ही है। तो
तो अवाम को ये चाहिए कि वो जब भी अपनी खुशियाँ सेलिब्रेट करे, दूसरों की खुशी और दूसरों के हक़ का भी ख्याल रखें।
बिल्कुल।
सर यहाँ पे कोई क्या परमिशन मिल सकती है अगर वही जैसे आपने बात की कि हर कोई मार्की में जाना है या होटल में जाना अफोर्ड नहीं कर सकता, ज़ाहिर है गुर्बत के इश्यूज़ हैं, सौ इस तरह के इश्यूज़ हैं, तो क्या किसी गवर्नमेंट ऑफ गवर्नमेंट लेवल पे कोई परमिशन ले ली जाए कि मुझे ये गली बंद करनी है, कोई इस तरह का भी सिलसिला हो सकता है?
जी, ये तरीक़ेकार है, ये सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट से ये परमिशन ली जाती है और सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट का भी एक तरीक़ेकार है, वो कंसर्न एस एच ओ से उसके बारे में रिपोर्ट लेते हैं और उस रिपोर्ट के बाद ये होता है।
अच्छा,
लेकिन हम ये ये हम इस प्रोसेस को फॉलो करने में ना ताख़ीर बड़ी करते हैं।
ऐसे ही है सर,
लोग महफ़िल मुनक़्क़िद करवाते हैं, मजालिस मुनक़्क़िद करवाते हैं या कोई भी फंक्शन मुनक़्क़िद करवाते हैं, तो उन्होंने कोई छः महीने पहले से ये सोचा होता है, लेकिन उन्होंने अपने छः महीने पहले के प्लान में ये नहीं सोचा होता कि मुझे इस प्रोसेस को, लीगल प्रोसेस को फॉलो करते हुए इतना टाइम लगेगा।
ऐसा ही है सर,
तो मैं आपके प्रोग्राम के हवाले से ये बात भी कहूँगा कि जिस किसी ने भी ऐसा कोई प्रोग्राम करना है वो ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ को को बिल्कुल
फॉलो करते हुए
फॉलो करते हुए करें।
फॉलो करें। इसमें उनको दो सहूलतें होंगी, एक तो उनके फंक्शन में कोई पुलिस या कोई दूसरा इदारा मदाखलत नहीं करेगा, और दूसरी बात यह है कि उनको अगर सिक्योरिटी रिक्वायर्ड होगी तो लोकल पुलिस उसमें उनको सिक्योरिटी भी प्रोवाइड कर देगी। लेकिन इससे ये ज़रूर होगा कि लोकल पुलिस अगर उनको परमिशन रिकमेंड करती है तो उसके लिए कोई अल्टरनेटिव रूट भी सजेस्ट कर देती है।
सही। सर अक्सर ये देखा जाता है कि बच्चे तो बच्चे, नौजवान हजरात भी सड़कों पे, गली तो चलो छोटी गली में क्रिकेट खेल रहे होते हैं, मेन रोड पे क्रिकेट खेल रहे होते हैं, उसमें एक तजावुज़ात का तो एलिमेंट आ गया कि आपने पीछे से सड़क को तो ब्लॉक कर दिया, खुदा न खास्ता फ़र्त जज्बात में आप बॉल करवा रहे हैं या कैच करवाते हुए मेन रोड के कोई हादसा ऐसा रोनुमा हो जाए, इस पर आप क्या कहना चाहिएगा, ज़रूर इस पर रोशनी डालिएगा।
ताहिरा, देखिए, हमारे पास हर एक गैर कानूनी हरकत का एक जवाब मौजूद है।
ऐसे ही है।
आपके बड़े क्रिकेटर इन्हीं गलियों में खेल कर बड़े बड़े क्रिकेटर पैदा हुए हैं,
हम्म।
सही,
तो आपने भी कभी खेला होगा और हम भी खेलते रहे हैं।
ट्रू,
सिर्फ खेलते हुए ये ख्याल रखें कि आपके खेलने से मोहल्ले में, गली में लोगों का आना जाना तो मुतासर नहीं हो रहा, साइड पर खेल लें। या आपके शोर मचाने से मोहल्ले में या गली में कोई बीमार शख्स या कोई बुज़ुर्ग बेआराम तो नहीं हो रहा।
हम्म।
तो ये चीज़ें कैसे जन्म ली कि लोगों ने पार्क्स और ग्राउंड में कब्ज़े कर लिए और खेलने की जगह मफकूद हो गई।
ऐसे ही है।
मगर मैं आपकी तवस्सुत से ये बात ज़रूर कहूँगा खिलाड़ियों से, बच्चों से, अपनी यूथ से कि थोड़ा फासला करके सही मुकाम पर खेलेंगे तो सही खेल सकेंगे, उनकी जान भी महफूज रहेगी और दूसरों की जान भी महफूज रहेगी।
कोई ना कोई ग्राउंड मिल जाता है सर। ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है।
ये कोई जवाब नहीं है कि हमारे पास ग्राउंड नहीं है, हम ग्राउंड ढूंढ कर भी खेलने जा सकते हैं।
ऐसे ही है बिल्कुल, कहीं ना कहीं तो ग्राउंड मिल ही जाता है। अक्सर हम देखते हैं ग्राउंड खाली पड़े होते हैं।
ग्राउंड मिल जाता है और ग्राउंड फिर आपको एक एनवायरनमेंट देता है, सिक्योरिटी देता है, मेंटोर देता है, वहाँ कोई ना कोई शख्स आपको गाइड करने वाला मिल जाता है।
लेकिन सर इस पे भी जो है वो कभी बुला के आपसे डिस्कशन करेंगे कि लाहौर शहर में ग्राउंड्स और पब्लिक पार्क्स इतने नहीं हैं कि बच्चे जो है वो वहाँ जाके खेल सकें। सर इसकी भी एक लंबी डिटेल है, लेकिन सर हम जो है वो encroachment के हवाले से बात कर रहे हैं, तो sir in the end of the segment आपको पैगाम देना चाहें लोगों को।
जी, मैं आपके प्रोग्राम के तवस्सुत से सिर्फ ये पैगाम देना चाहूँगा कि अगर अपनी ज़िंदगी आसान करनी है तो दूसरों के लिए आसानियाँ पैदा करें।
ट्रू,
अगर आप दूसरों को आसानी देंगे तो वो आसानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के करम से आपकी तरफ ही लौट कर आएगी।
बहुत खूब बात सर, बहुत अच्छी बात की।
बहुत शुक्रिया, thank you so very much sir कि आप हमारे सेगमेंट प्रोग्राम में आए। जी ताहिरा,
तो नाज़रीन, जैसा कि सर ने बड़ी ही ज़बरदस्त बात, एक अच्छी खूबसूरत बात से सारी सारे सेगमेंट को, ये सारी डिस्कशन को वाइंड अप किया कि दूसरों के लिए आप आसानियाँ पैदा करें तो अल्लाह आपके लिए भी आसानियाँ ज़रूर आसानी आसानी के रास्ते पैदा करेगा।
रास्ते पैदा करेगा,
तो इस चीज़ पर ज़रूर गौर करें कि छोटी छोटी चीज़ें हैं कि आपने अपने घर के लिए अक्सर देखते हैं ना ज़ुबैर, हमने अपनी गाड़ी पार्क करनी है तो हमने घर के आगे एक स्लोप सी बना ली होती है, तो हम एक छोटी जो गली ऑलरेडी छोटी सी गली है उसको मज़ीद हमने छोटा कर दिया कि एक साइड की ट्रैफिक आ रही है तो दूसरी साइड से अगर आएगी तो वो एक जो है वो ट्रैफिक ब्लॉकेज का सबब बनेगी। तो ये छोटी छोटी चीज़ें अगर हम इन सब चीज़ों को फॉलो करें तो हम एक हम अपने अपनी ही सोसाइटी को बेहतर कर सकते हैं।
बेहतर से बेहतर कर सकते हैं। वही बात आ गई कि आप खुद की ज़ात को ठीक करें, चीज़ें ऑटोमेटिकली ठीक होना शुरू हो जाएंगी। अब हमने बढ़ना है अपने अगले सेगमेंट की तरफ, जिसका आप तमाम लोगों को बहुत बेसब्री से इंतज़ार रहता है, दिलचस्प अजीब। लेकिन उससे पहले हमें लेना पड़ेगा एक ब्रेक, तो स्टे विद अस।